आईए आपका स्वागत है मेरे इस चैनल में देखे और सीखे दानी इटिंग चैनल में वीडियो सुरू करने से पहले आपको बता दो अगर आप मेरे चैनल में नए है तो प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब कर लें साथ पे घंटी आएगी उसे भी दबा ले ताकि मैं जो भ 5 mm क्रोसिया आपके पास यह नहीं है तो 12 नमबर या 11 नमबर भी क्रोसिया ले सकती है लेकिन यहाँ पर फोर प्लाइ ही उन लेंगे जो गोले वाली उन आती है इस तरह के इस उन से बनाएंगे तो बहुत अच्छा बनेगा यह पिछली इसे सुरू करते हैं बनाने सबसे प जाएंगे जब से पहले यहाँ एक चेन बनाके से यानि गांट लगा लेंगे अब यहां से दो चेन लेंगे एक और ये दो आप जो यह रिंग बनी हुई है इसके अंदर हमें टोटल 12 डबल क्रोसिया करना है एक तो हमें यह जो चेन है इसे भी काउंट करेंगे और एलेमे कि इसी तरह से करते हैं हम डबल क्रोशे करेंगे इस मैजिक रिंग के अंदर कि अच्छली डबल क्रोशे कर लेते हैं पिर आगे दिखाते हैं आपको कि अच्छली डबल क्रोशे हमारे कंप्लीट हो गए हैं अब इसे छोटा से धागा दिख रहा है आपको इसे पकड़के इस तरह से खीचेंगे तो यह गोलाई में बन जाएगे आपके इस तरह से गोलाई बन जाएगी अब जो हमने थी की चैन बनाए थी सबसे पहले तो सबसे उपर वाले टॉप आले चैन पर जाके यानी वान टू छोड़के थी नमबर चैन पर डालते वह यहां पर सिंगल क्रोशिया कर लेंगे इस तरह से अब यहां से थी चैन बनाएंगे वान टू और यह थी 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 चैन बनाने के बद से इस जगह पर डालेंगे क्रोशिया और एक डबल क्रोशिया बनाएंगे इसकी बगल वाले चेन है इसमें भी डालेंगे और टू डबल क्रोसिया करेंगे यानि कि हर चेन में अब हमें टू डबल क्रोसिया करके बनाना है हर चेन पर हम दो दबल क्रोशे करेंगे पहले हमारे पास 12 अब 24 हो जाने चाहिए हर चेन में दो दबल क्रोशे करते हुए हर चेन में हम 2-2 डवल क्रोशे कर लेंगे तोल टॉयन्टीफॉट डवल टूसीए करेंगे अश्परा नमें तो चुल्ह 24 डबल क्रोसिय कर लेते हैं उसके दिखाते हैं आगे अपको ये लेकर हमारे पास 24 डबल क्रोसिय हो गये लिपएमियो यह फिर कि बाले इससे नमबर चेन्प पर डालेंगे इस तरह से यहां पर धागा कट कर लेंगे दागा काटने के बाद इसे धागे को अंदर छुपा देना है अच्छे तरी तो देखे इस तरह से आपको ब्लेक क्लर के दो बनाने आपको इस तरह के ठीकी और एक वाइट क्लर का बनाएंगे तो मेरे पास तीन बन गए एक अभी बनाया दो बनावा था देखिए अभी इसे किस तरह से सिलना है वो ध्यान से देखिएगा तो मैंने यहां पर बना के रखा हूँ है मैं आपको दिखाती हूँ देखिए देखिए पीछे फिर पीच में रखेंगे इसको वाइट को यसे सिधह अपने तरफ रखेंगे इसे और फिर इक इधर ब्लेक लड़ को इसे भी सीधा रखेंगे इधर उल्टा है इधर सीधा है इस तरह से तीनों को बीच में इस तरह से रखना है अब देखिए इसकी स्लाइक ऐसी होगी पर मैंने ब्लेक लड़ का उन लगा लिया वह और यहां पर पीछे गांट नहीं लगाना है आपको अब देखिए सिलने का तरीका एक चेन हम यहां से लेंगे देखिए चेन लिया हुआ हमने चेन को पकड़ेंगे आगेर पीछे दोनु भाग को पकड़ेंगे फिर एक वाइट को लेंगे वाइट का चेन लेंगे इसे भी पूरी तरह से लेंगे चेन में यानि दोनु धाबो को और फिर पीछे साइड का जो हमने रखा हुआ है इस प फिर देखी ऐसी ये बने हैं फिर इसके second chain पर डालेंगे यहाँ पे और second फिर यहाँ पर डालेंगे इदर और फिर इसके second chain पर यहाँ पर डालेंगे इस तरह से फिर इसके अगली चेंड में डालेंगे यहां पर फिर इसके अगली में डालेंगे यहां और फिर यहां के फिर इदर से भी जिदर अमने बुनाने हुआ है वह पकड़ेंगे फिर यह चेंड में बुनाय करना है लेकिन पकड़ती विए छोड़ना नहीं हुआ देखें इतरब से पकड़ना है ताकि बीच में पर्गड में आ फिर ये चेन लेंगे हम नेक्स्ट ये चेन लेंगे हम और फिर ये चेन लेंगे फिर इस चेन में डालेंगे फिर यहां नीचे से इधर चेन में िचवाले चेन में और, याने फर्स्ट, सेटेकंड रड़ तेनों चेनों को पकड़ना में बराबर से, यह धियान रखना जादo टाइट करके नहीं करना में, हलके हाथों से ये से सिलेंगे हम, यह जाद़ टाइट कर दिया है, यह टाइट नहीं करना में, अधागे को जब हम फूरे सिलने के बाद धागे को साइड में रिजा के नहीं काटना है से अंदर की और से कहीं से निकाल की धागे को साइड करेंगे उसके बाद हम धागे को काटेंगे पर ऐसे लिए ताकि अब बीच वाला चेंड भी दोनों साइड से पकड़ेंगे तो बीच में यह चेंड जैसे दिखाए देगी तो फिर यह अच्छा लगेगा देखने में भी कुछ यसी तरह से पूरा साइड कर लेते हैं तो प्रेट मैं दिखा देगा कि किस तरह से करना जादा टाइट साइड नहीं पर यह तैस है जाधा टाइठ करेंगे तो यह क्या होग कि यह शिकट जाएगा तो अच्छा नहीं लगएगा इसलिए थोड़ा सा हलके हाथों से करेंगे ताकि ये फुला फुला से लगे यानी प्रफी लगे तो चलिए ये पूरा राउंड सिर लेती हूँ और धागी को किस तरह से छुपाना है वो भी मैं दिखाते हूँ आपको कि देखिए चारतर कमने इसे सिल्ली है अब देखिए इसे किस तरह से छुपाएंगे दावी पूएसे लेना है और अंदर से निकालते हुए के सी किसे निकाल लेंगे लेकिन जिस सेंटर हमने खतम किये वहाँ पर हमें निकालना है इस तरह से उसके बा Exam पिर हम इसे यहाँ कट कर देंगे और यह पता नहीं चलेगा ऐसे एपर क्रोशाइश से लेंगे और अपर साइड में केंज भी इसे इस तरह से इसे अब यहां पर इसे कट लेंगे ती कहीं भी आप दिखाई नहीं देगे कैसा लगा आज का यह विडियो आप सब को कितना प्यारा बना है यह और यू बिसकुट देखिए बिसकुट तो चलिए बनाए और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आज के वीडियो आपको कैसा लगा फिर में कुछ नया वीडियो लेकर आती हूं आपके सामने थैंक यू